So hello everyone, आज का ये पहला वीडियो है एंड हमारे 400 वीडियोस कंप्लीट हो चुके हैं, साथ में 1.1 के सब्सक्राइबर्स भी हो चुका है। लेकिन हाँ, अब आगे भी बढ़ना है तो सब्सक्राइब कर देना चैनल को एंड बेल आइकन प्रेस करके डेफिनेटली ऑल पे सेट कर देना। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कमेंट रिक्वेस्ट के बारे में। तो अगर आपको किसी भी स्टॉक में कोई भी डाउट है आप कमेंट कर सकते हो एंड हमें बता सकते हो कि ये मेरा स्टॉक है, इसके मुझे ये जानना है, इसका मुझे बिजनेस जानना है या मुझे फंडामेंटल जानना है, टेक्निकल जानना है, तो मैं उसके ऊपर अगेन आगे वीडियो बना दूंगा। और कोई यूनिक डाउट है तो वो भी आप पूछ सकते हो। यहाँ पे आप जो कमेंट रिक्वेस्ट है वो आप यहाँ पे देख सकते हो, पढ़ सकते हो। Can you make video on J M financial and Balu Forge. तो जे एम फाइनेंशियल के ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हो। ये वीडियो आपको इजीली चैनल पे मिल जाएगा। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं Balu Forge के ऊपर। पहली बात आप यहाँ पे देख लो, Balu Forge इंडस्ट्रीज़। पहली बात तो कोई रिकमेंडेशन नहीं है इस वीडियो में, सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस का वीडियो है। दूसरी बात, मैं यहाँ पे जो है fundamentals के ऊपर बात करने वाला हूँ। अगर आपको जानना है, वैसे तो ये इंजीनियरिंग कंपनी है जो normally fully furnished and semi furnished equipments बनाती है, चीज़ों मतलब इंजीनियरिंग प्रोडक्ट्स खासकर। तो अगर आपको इसका डिटेल में वीडियो मतलब चाहिए कि यार इसके बिजनेस में क्या होता है क्या नहीं होता है, तो डिटेल वीडियो मैं बना दूंगा। जस्ट आप कमेंट में हमें बता सकते हो कि मुझे इसका डिटेल्ड बिजनेस मॉडल भी जानना है। फिलहाल बात करेंगे इसके टेक्निकल्स के ऊपर एंड fundamentals के ऊपर, मेनली fundamentals के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले चलेंगे इसके क्वार्टर्स पे एंड एक बार देख लेते हैं इसका जो रिसेंट क्वार्टर है वो कैसा आया हुआ है। तो जून 22, जून 23, 53 का 112, सेल्स डबल, नेट प्रॉफिट 7 का 17, नेट प्रॉफिट ढाई गुना लगभग हो चुका है। और यहाँ पे ईपीएस भी देख सकते हो, 90 पैसे का ईपीएस 2 रुपये का हो चुका है। और ओवरऑल कैसा रहा क्वार्टरली रिजल्ट, बहुत अच्छा रहा, बहुत अच्छा रिजल्ट है। और प्रॉफिट एंड लॉस के ऊपर चलते हैं। अब यहाँ पे देखो आ, मेरे पास ज़्यादा डेटा तो अब अगेन अवेलेबल नहीं है। One forty two, two eighty six, three twenty seven, three eighty eight. अगर आप देखोगे तो जितना डेटा अवेलेबल है, सेल्स लगातार इंक्रीज हो रहा है, नेट प्रॉफिट लगातार इंक्रीज हो रहा है eight thirty, thirty nine, forty eight, EPS लगातार इंक्रीज हो रहा है एक रुपये, साढ़े तीन रुपये, साढ़े चार रुपये, छः रुपये के आसपास। उसके बाद तो लगातार इंक्रीज हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। कंपनी जो है छोटी कंपनी है। मैंने इसका शायद मार्केट कैप आपको नहीं दिखाया, एक बार मैं दिखा देता हूँ। लगभग 1200 करोड़ के आसपास का इसका, ओके नहीं 1200 नहीं 1800 करोड़ के आसपास का इसका लगभग मार्केट कैप है। एक स्मॉल कैप कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी है और कंसिस्टेंट नंबर्स है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। सेल्स आप देखोगे कंसिस्टेंट है और ऐसा भी नहीं है मतलब थोड़ा थोड़ा बढ़ती है, थोड़ा अच्छे से बढ़ती है। लेकिन हाँ यहाँ पे जो लेकिन हाँ मैं बात करता हूँ इसके परसेंटेज के बारे में, तो टीटीएम में 34% है और 34% टीटीएम में काफ़ी अच्छी बात है और ठीक है। लेकिन हाँ मैं एक चीज़ इसमें ज़रूर कहूँगा कि सेल्स अच्छा है, बट सिर्फ और सिर्फ आप सेल्स को देखोगे तो काम नहीं चलेगा। प्रॉफिट देखना है, ईपीएस देखना है, आरओई देखना है, सब देखना है। फिलहाल सेल्स अगर मैं कहूँ काफ़ी अच्छा है जितना डेटा है उस हिसाब से, ठीक है, अच्छा है सेल्स। प्रॉफिट ग्रोथ के बारे में बात करें तो 44% प्रॉफिट ग्रोथ है और यहाँ पे भी अगर मैंने दिखाई दिया आपको तो प्रॉफिट ग्रोथ भी काफ़ी अच्छा है, टॉप लाइन से ज़्यादा बॉटम लाइन है, ये भी अच्छी बात है। स्टॉक प्राइस सीएजीआर के बारे में हम बात नहीं करते हैं। आरओई की बात करें तो 22% का आरओई है, विच इज़ गुड, बट मैं कहूँगा यार थोड़ा सा और आरओई होता, 25 से 30 के बीच में होता तो और अच्छी बात होती, बट हाँ 22% भी ख़राब नहीं है। लेकिन एक बात यह है कि अगर ये इंक्रीज़ होता है तो बहुत अच्छी बात होगी, डिक्रीज़ यहाँ से नहीं होना चाहिए। यहाँ पे अगर डिक्रीज़ होगा तो प्रॉब्लम होगा, क्योंकि मैंने सिंपल कहा हुआ यार अगर सेल्स ग्रोथ अच्छा है, अगर प्रॉफिट ग्रोथ अच्छा है और आपको लग रहा है अच्छा होगा तो आ, क्यों लग रहा है, मतलब इसके पीछे रीज़न होना चाहिए ना, आगे अच्छा होगा इसका क्या आ, एक आ, कुछ आ, क्या देख के आपने बोला, ठीक है। तो अगर आ, मैं कहता हूँ 34% का सेल्स ग्रोथ है और ये अच्छा है, आगे कैसा होगा अगर आप मुझसे पूछोगे, अगर आप मुझसे पूछोगे आगे कैसा होगा, क्या 34% रहेगा, क्या कम हो जाएगा, मैं कहता हूँ अगर 34% ना भी रहे, अगर 30 भी रहे, अगर 29, 28 ये भी रहे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। बट हाँ रहेगा कि नहीं रहेगा, अगर आप ये पूछोगे कि यार ठीक है 29% ही रहे, बट रहेगा क्या सेल्स ग्रोथ 29%, 28%, तो मैं कहूँगा यार चांसेस है। अब चांसेस क्यों हैं, थोड़ा कम चांसेस मैं कहूँगा लगभग अच्छे खासे ही चांसेस है। अब मैं बहुत ज़्यादा चांसेस है ये भी नहीं कहूँगा। क्यों नहीं कहूँगा, क्योंकि यहाँ पे आरओई जो है 22% है, अगर आरओई यहाँ से बढ़ता है तो अगेन बिल्कुल चांस है, और प्रॉफिट ग्रोथ का भी 44% रहने का चांस है। अगर आरओई यहाँ से घटा 20, अभी 22 है तो 20 या 18, 15 इस तरह चला गया, तो यहाँ पे आप सीधा समझो सेल्स ग्रोथ रुकने वाला है और सेल्स ग्रोथ में प्रॉब्लम आएगा, प्रॉफिट ग्रोथ में खासकर प्रॉब्लम आएगा। तो ये चीज़ है। और तो मैंने बता दिया। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे सबसे पहले, सबसे नहीं पहले नहीं, बैलेंस शीट के ऊपर चलते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो रिजर्व्स जो है 114 करोड़ के रिजर्व्स है, 52 करोड़ की बोरिंग है, सी डब्ल्यू I P सात है, 7 करोड़ का है, तो ओवरऑल अच्छा है, बोरिंग्स कम ही है, मतलब छोटी कंपनी है बट बोरिंग्स कम है तो अच्छी बात है। और अगर आप देखोगे 52 करोड़ में भी लॉन्ग टर्म बोरिंग सिर्फ और सिर्फ 11.5 करोड़ का है, शॉर्ट टर्म बोरिंग 40 करोड़ का है, तो ये भी बहुत अच्छी बात है कि शॉर्ट टर्म बोरिंग ज़्यादा ज़्यादा होना चाहिए, लॉन्ग टर्म बोरिंग कम होना चाहिए। आगे अगर आप इन्वेस्टर्स में देखोगे तो 56% जो है वो यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग है, जो रिसेंटली ही डिक्रीज हुआ है 9%। और यहाँ पे एफ I Is जो है वो यहाँ पे 7% है, पब्लिक यहाँ पे 36% है, उसमें भी अगर आप काउंट करोगे तो आ, कम से कम यहाँ हो गया साढ़े चार, पाँच मान लेते हैं, छः, छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, आप एक बार खुद देख लेना, मैं बहुत अप्रोक्सीमेशन के साथ काम कर रहा हूँ। तो 36 में लगभग मैं मान करके चलता हूँ 13, ठीक है, थोड़ा बढ़ा लिया मैंने 13, तो यहाँ पे कितना हो गया 23 हो गया ना, आप एक बार ऐड कर लो, हाँ 23% जो है यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर है यहाँ पे 23%, मुझे लगता है 23% थोड़ा हायर साइड पे ही है, बट फिर भी 23% इज़ लाइक डिसेंट। मतलब अगेन मैं हमेशा कहता हूँ रिटेल इन्वेस्टर का होल्डिंग कम होना चाहिए, यहाँ पे कम नहीं है बट मैं ऐसा भी नहीं कहूँगा बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा नहीं है, सो थोड़ा सा ज़्यादा है ना।
खैर ठीक है, जो भी है, ओवरऑल मुझे शेयर होल्डिंग कुछ खास इसमें अच्छा लगा नहीं। और यहाँ पे खासकर अगर आप देखोगे यहाँ पे तो प्रमोटर्स ने रिसेंटली शेयर भी सेल किया हुआ है और इससे प्रमोटर का होल्डिंग अगर 65% रहता, मैं कहता यार बिल्कुल अच्छी बात है, बट यहाँ पे प्रमोटर का होल्डिंग जो है अभी 56% के आसपास आ चुका है, तो मैं इसे बिल्कुल भी अच्छी बात तो नहीं कहूँगा। 56% मुझे कम लगता है। आगे अगर मैं बात करूँ यहाँ पे ओवरऑल, ठीक है, ओवरऑल तो कंपनी ग्रोथ करती है, अच्छा ग्रोथ करती है, प्रॉफिट्स में भी ग्रोथ करती है, ईपीएस ग्रोथ दिखाती है, सेल्स ग्रोथ करती है, सब अच्छा है। यहाँ पे आरओई मुझे इसका बस थोड़ा सा कम लगा। ओवरऑल फंडामेंटल का निचोड़ मतलब जो समरी है वो यही है। टेक्निकल्स के बारे में बात करें तो स्टॉक जो है बीच में फंसा था, उसके बाद ये ऊपर गया, अब जो है नीचे आ चुका है। दो च-, दो केस हो सकता है, रिकमेंडेशन कुछ नहीं है, या तो ये इसी यहीं से, अ, एक सपोर्ट ले ले, या तो ये यहाँ तक आए उसके बाद एक सपोर्ट ले, या तो ये यहाँ पे आकर के फंस जाए, ठीक है, तीन ही चीज़ हो सकती है। इससे नीचे जाने का चांस मुझे बहुत बहुत कम लगता है, बहुत कम चांसेस है, क्योंकि अगर इससे नीचे जाएगा तो यह यहाँ पे रुकेगा और इतना फॉल करने का मुझे कोई रीज़न नहीं लगता है। और ठीक है, अब आगे देखते हैं क्या होगा। इसका एक और पॉइंट है यहाँ पे रुकने का, एक तो कंसोलिडेशन है, पहले रेजिस्टेंस जो है सपोर्ट बन गया, ये भी एक पॉइंट है। दूसरी बात यहाँ पे जो 50 डेज़ का मूविंग एवरेज भी है, तो ये भी हेल्प करेगा इसको सपोर्ट देने में। तो ये सब बातें हैं। बाकी अगर नीचे आएगा तो देन ये लेवल, अ, है। और, अ, मुझे लगता है अगेन कोई रिकमेंडेशन नहीं है, मुझे लगता है यहीं से ये घूम जाना चाहिए इसको। बाकी देखते हैं आगे क्या होता है। और ठीक है, अ, एंड करते हैं वीडियो को। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। कोई डाउट है आप कमेंट कर सकते हो, बिजनेस मॉडल चाहिए इसका तो वो भी कमेंट कर सकते हो। और एंड करते हैं वीडियो को। जय हिंद एंड thanks for watching.